इस कारिक्रम के पुर्णियारजक है उतकर शिसमू एवं सुप्रफ सुवाच परिवार भारत बिना सम्मेक दर्शन के तुमारी बाहर की प्रतेक परणती प्रतेक क्रिया व्यर्थ है यह सत्यता को समझो जानो और मानो भीतर अगर एक दूसरे के प्रती परस्पर के प्रती थोड़ा साभी थोड़ा साभी आर्त्र परणाम है करुणा है दया है तो जीवी किसी दूसरे को दुखी देख नहीं सकता करने की नहीं कह रहा हूँ आप करते हो बात अलग है मैं कह रहा हूँ सम्मेक दुष्टी दूसरे को दुखी देख भी नहीं सकता जो हमसे गुणी मिलते है स्रेष्ठ मिलते है त्यागी तपस वी विशेश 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 ज्यान दर्षन चारित्र से आभूशित होते है उनके प्रतिस सहेज जुकाव हो जाता है जुकाना नहीं पढ़ता मात्र सब्दों में कहने सिमा क्या होगा? गुणी जनों को बोलो बोलो गुणी जनों को दे कर दे में जूट क्यों बोल रहे हो साब साब जूट बोलते हैं गुणी जनों को दे कर दे में मेरे द्वेश उमड़ावे कि प्रेम उमड़ावे कितना प्रेम उमड़ता है सही सही बताना बिलकुल सही सही बताना कितना प्रेम हुमडता है और कितनी इरिशवर, कितना द्वेश हुमडता ये क्यों आ गया है अच्छा खासा थो हो गया हो गया है आत्मा की विसुद्धी पूरी ही विसुद्धी का सुद्धी सब्दों में कह दिया गुड़ी जनों को देख कर दे मैं भगवान से तो कहते भगवान सुन ले मैं आया हूँ गुणी जन्र है हूँ तुम प्रेम उमड लेना तेरा पर मैं जब भी देखूंगा दूसरों को ना तो द्वेश भावना से देखूंगा जब भी मुल खोलूंगा तो सीधी मुत बाद क्या परणती है क्या परणती है क्या परणती है अगर समाज दुनिया तुम्हे धर्मात्मा मान रही है साधू मान रही है साधू नहीं स्रावक भी मान रही है तो विचार करो मुझे अपनी परणती को किस प्रकार से समालना होगा अगर मैं जीव हूँ, मुझे कोई बुरा भला कहता है तो जिस प्रकार से कष्ट होता है उसी प्रकार से मैं अगर किसी दूसरे को कुछ कहूँ तो उस पर क्या बेती होगी मेरी कोई निंदा करता है तो मुझे कैसा होता है और मैं जब दूसरों की निंदा करता हूँ तब कहा जाता है मेरा विवेक कोई मेरी बारे में कहता है तो मैं तो आग बबुला हूँ तो उसने कहा कैसे ऐसा मैं तो था ही रही फिर मैंने जब बिना विवेक के जब दूसरों के बारे में जो चाहे ये अद्वात अद्वा कहा था उसका फल कौन भोगेगा उसका फल मिलेगा किसको ये सोचो ये विचार करो मैं अगर जीव हूँ तो बाकी भी सभी जीव है उनकी रक्षा करना भी मेरा कार्य है आसान है माँ, चीटी, मच्छर आदी की तो रक्षा कर लेना फिर भी फिर भी फिर भी आसान है पर एक पंचेंद्री मनुष्य की रक्षा करना उसके प्रती भी जीवी की भावना उसकी दया करुणा की भावना धारन करना बहुत कठिन है बहुत कठिन है बहुत कठिन है उसको ही तो समझना है कुंद कुंद भगवान कहते हैं दोनों गाथाओं में पढ़ते हैं पहले गाथाओं को फिर करते हैं चर्चावे क्या कहना चाते है क्या कहना चाते है अद्भुत अद्भुत ऐसे अद्भुत योगी हुए जिन्नोंने तत्वों के निर्णे के साथ श्रावक और साधु दोनों के शिथिलाचार पर कड़ा प्रहार किया है क्या कहते है पढ़ते है फिर एक एक शब्दों के माध्यम से समझते है और परीक्षा करते है अपनी आपकी कि मैं कौन हूँ पढ़ो एक सो चार और एक सो पांच मेरे बाद मैं आप पढ़ते जाना जे पावारं भरदा कसाय जुत्ता परिगहा सता लोय वभाहार पडव पवडा तेसा हु सम्मम्मुका परिगहा जाना नगया हु पडव परस्टा पोड़नुका नसहंति तरधन्नम्तुवन्ति अपानम्प माहप्पम् जिवन मित्तम कोवंती कज्जमते साहु सम्माँ मुका ज्यानियों ऐसे साधु वेरले ही मिलते है जो सत्य को सत्य के रूप में कहना जानते है जो जैसा आया उसको उसके हिसाब से कह देना ये साधुता नहीं है पर उसकी गलती को गलत तरीके से प्रस्तुत करना ये भी साधुता नहीं है ये विवेक पूर्वक कार्य कह रहे है क्या कुंद कुंद भगवान अन्यत्र भी और भी तो बहुत सारी बाते कर सकते थे पर विवेक पूर्वक क्रम क्रम से इस रावकों की व्याख्या करने के उपरांत साधुं को भी कह रहे है कि है साधु तो दूसरों के लिए धर्म का तोपदेश देरा है पर तेरा धर्म कहां तेरा धर्म क्या है तुने आज तक अपने धर्म को कितना समझा ये समझने के लिए उन्हें कई कई पुर्शार्थ करने की आवज सकता है जो पावारंभरदा जो पाप और आरंभ में रत है निरत है पाप और आरंभ पाप और हिंसा इनके अलावा जो जीव अन्य कुछ नहीं कर रहा है स्राव को चाहे स्राव कहो चाहे साधु हो सम्मेक दर्शन तो दोनों के लिए एक ही है ना क्या लग लग है एक ही है एक ही है एक ही है एक ही है इसलिए जो जो साधु के लिए कहा जा रहा है वहवश राव को आप अपने लिए भी लगा कर देख लेना, समझ लेना अपने लिए भी कसोटी में कस कर देख लेना कि मैं सम्मिंक दृष्टी हूँ क chrom जैनल मैं नहीं कहूंगा किसी को कुछ ना मेरा अधिकार है किसी को कुछ कहने का क्योंकि क्योंकि मिथ्या दृष्टी कहना बहुत आसान है पर अपने आपको सम्मेख दृष्टी पहचान लेना बहुत कठी नहीं बहुत कठी नहीं अपनी परीक्षा करके देखने के आवज सकता है क्योंकि सम्मेख दृष्टी मा कभी दूसरे को मिथ्या दृष्टी कहता ही नहीं साक्षात मिथ्या दृष्टी भी प्रीत कार्य करते हुए भी दिख जाए ना तो भी सम्मेक दृष्टी उसे कभी सब के सामने मिथ्या दृष्टी करके चिलाता नहीं है गलती दिखने के बाद वह पास पहुँचता है स्थिति करन उपगोहन और वाचल का परिचे देकर कहता है कि ये गलती हुथी ऐसा कर लो पर गला भाड़कर माइक से मन से टीवी से आदी आदी से ये नहीं कहता ये मिध्या दृष्टी है इसका ग्यान ऐसा इसका चारितर ऐसा कभी नहीं कहता कभी नहीं कहता दूसरे के ग्यान चारितर और स्रद्धान से तेरा क्या फरक पढ़ने वाला है ग्यानी अपने स्रद्धान के बारे में सोच अगर तुमारे मुख से इतनी भडाँ आस निकल रही है तो भीतर कितनी कशाय भरी होगी भीतर कितनी कसाय भरी होगी कसाय जुत्ता जो कसायों से युकता है उसकी भासा में ही गाली निकल रही है कसाय उगल रहा है फिर भीतर क्या भरा होगा जो जो भीतर भरा होता है वही वही बाहर निकलता है मा भोजन बनाते हो भोजन बनाते हो कच्चा के अच्छा कच्चा चावल बनाए चावल बनाए के भाद बनाया कितना जोड बोलते बता जो कुकर में भाद बनाया मा सीटी में से क्या निकलता है ठंडी हवा क्यों जो अंदर भर जाता है वही कही न कही उप से निकलता है जिनके भीतर कशाय होती है वह कशाय ही उगलता है चाहे जो तुम कर लेना सरप को, सरप को कासलीबालजी कितना ही गुड़ और दूद पिला लेना पर सरप की क्या सिती सरप की क्या सिती गुड़ दुदंध भी बनता शरप कभी निर्विश नहीं होता, उगलेगा जब भी, जहर ही उगलेगा, जहर ही उगलेगा, जो कशायों से युक्त है, कशायों से युक्त है, वह जिव्भा निमित्तम कुवदी कज्जम, 105 नंबर में कह रहे है, संबंद है 104 के साथ, कशायों से युक्त होते हुए, जो जिव्भा के निमित्त से कार्य करता है, जिव्भा का प्रयोग करता है, ये चार इंच की जिव्भा, ये चार इंच की जिव्भा क्या कुछ नहीं कर जाती, महाभारत क्यों हुआ, ये चार इंच की जिव्भा हिल गई थी ना, जिव्वा निमित्तम कज्जा जो जिव्वा के कारण से विप्रीत यदवा तदवा आरे तुरे इधर उधर की बाते करता है वह कभी सम्मेक दर्शन से युक्त हो नहीं सकता मैंने ही कह रहाएं किसी को कुछ भगवान कुंद कुंद स्वामी दोनों गाथाओंके अंतिम चरण में कह रहे हैं ते शाहू सम्मा उम्मुक्का ते स्वे साधू सम्मेक दर्शन से उन्मुक्त है दूर है रहित है पर साधू साधू ही मत समझे जब साधू उन्मुक्त है आपका क्या होगा स्रावको आपका क्या होगा थोड़ा सा थोड़ा सा विचार करे निरने करे कि हमारी परणती कहा है क्यों नहीं मा क्यों नहीं अन्भूती हो रही हमें उस विशुद्धी की क्यों नहीं इस परश कर पा रहे है उस सम्मेक दर्शन का, उस करता का, क्योंकि कही न कही, कही न कही ये अबस्टैकल ये बीच बीच के हमारे रुकावट के कार्य करने वाले ये निमित हमें प्राप्त हो रहे है, परिग्रह सत्ता, परिग्रह से, परिग्रह से, परिग्रह से युक्त और मात्र युक्त नहीं कह परिग्रह सत्ता परिग्रह में आसत है साधू भी है तो और स्रावक है तो किसी प्रकार से अगर परिग्रह में आसत है और ये जूटी वैरागे की बाते तो छोड़ दो जूटी वैरागे की बाते तो छोड़ दो हम तो है ही नहीं हमें तो राग है यही नहीं परिग्रह में वो तो पड़े है रखे है धरे है यह सब जूटी ढोंगी बाते हैं हाँ ऐसे बहुत सारे मिलते हैं हमें तो तुम्हारा जी हमारा राग नहीं है अब घर है परिवार है चलाना अरे चलाना क्यों पड़ता है फिर छोड़ो ना किसन ये जोटी वेरागे की बातों से कल्याण नहीं होगा गल्ती को गल्ती मान लो ना फरक्या पड़ रहा है ठीक है है सो है छोड़ेंगे गल्ती को मानेंगे तभी तो छोटेगा पर नहीं मान पाता नहीं मान पाता परिग्रह में जो जो आ सकता है उसकी विशुद्धी बने ही नहीं सकती है क्योंकि परिग्रह की आसकती और परिग्रह की इतनी असुद्धी है वह विशुद्धी का स्पर्श हो ही नहीं सकता हो ही नहीं सकता जब साधु जिनोंने सब आडंबर सब परिग्रह सब कुछ छोड़ दिया है उनके लिए भी कह रहे है ज्यानी अगर अंतरंका भी कोई परिग्रभ बैठा है न रागद्वेश का तो भी तू सम्मेंक दर्शंसे रही थै फिर फिर क्या परणती साधू बने हो साधू का ही साधू का ही कार्यक लोय व्यवहार पौरा लोक व्यवहार में लगे है ये नेता ये फलाना ये फोटो ये डिमगा ये सब लोक व्यवहार है साधू के सामने चाहे कोई नेता आ जाए तुमारा काम मात्र आशिरवा देना है दुनिया के प्रपंचों में उलजकर राजनेती करना तुमारा काम नहीं है तुम्हारा काम नहीं है लोक व्यवहार प्रवरा जो लोक व्यवहार में प्रचुर है प्रचुर मात्रा में लोक व्यवहार इधर का उधर कर दे उधर का उधर कर दे इस मंदिर का क्या हुआ उस ट्रस्ट का क्या हुआ यहां का क्या हुआ तुम्हें क्या करना है तुम की अपने चारित्र की अपने ज्ञान की तो रक्षा कर तभी तो तुम्हारा रत्नन्त्रे सुकोषल होगा अन्न्य था, पुन्हा, पुन्हा पुन्हा, पुन्हा, इन राग द्वेश रूपी परीग्रः के कारण तु दुखी ही होता रहेगा नई देखा ना कहां जा रहा है कहां जा रहा है हे साधू तो कहां जा रहा है मैंनी कह रहा कुंद कुंद भगवान कह रहा है मिल रहे है न शब्द लोक ववहार पवुरा जो लोक ववहार में उल्जा है ना सामाई का समय है ना देने क्रिया करने के लिए उसके पास समय है, कोई आए सुब एठ गए, दो-दो घंटे, चार-चार घंटे 6-6 घंटे, कहा निकल गए पते नहे सराव को गलती आप भी करते हो, गलती आप भी करते हो, जितना समय है उतने ही समय में उतने ही मर्यादा में जाओ अनावसक रोप से अनावसक रोप से साधूं के पास तुम्हारा तो काम बन जाएगा तुम्हारी तो कर्मों के निर्जरा हो जाएगी पर अगर साधू का एक मिनिट भी जो केमिती था वह कही अन्यत्र व्यर्थ चला गया तो क्या हो गया बैठने के लिए निशिद नहीं है बैठो फिर उनके क्रियाकल आपको देखो उनकी समयतियों के पालन के बारे में सोचो कि देखो ये गरंथ रख रहे है तो भी मालजिन कर उठा रहे है तो यसा कर रहे है बैठते समय उन्हें पिछी का प्रयोक्या चलते समय उन्हें एक कमरे से दूसरे कमरे में दूप चाओ से गए पिछी से शरीर का मालजिन किया ये देखकर प्रवचन गरंड करो न पर क्या होता है हम भी बाते करते हैं और उनको भी बातों में लगा देते हैं सोचना विचार कर लेना लोक व्यवहार साधू कर रहा है तो सम्यक दर्शन से रहित कहा ठीक है फॉर्मालिटी लोक व्यवहार के रूप में होनी चाहिए इसका मतलब ये नहीं है कि कल कोई साधू बन जाए और वे आकड के रहे नहीं मैं तो साधू हूँ मैं नहीं आशिरवाद दूँगा लोक व्यवहार से रहित रहने के लिए कहा है गुंद कुंद भगवान ने मैं आशिरवाद नहीं दूँगा मैं स्वाद्दय कर रहा हूँ न अरे ये अविवेक है ये अविवेक है ये अविवेक है लोक वेवहार पौरा यानि लोक वेवहार में ही जो डूबा है प्रचुर मात्रा में लोक वेवहार के लिए काम कर रहा है उसका निशेद है अगर लोक वेवहार ही तुम नहीं जानते हो तो फिर साधू किस बात के अभी ज्यानियों लोक व्यवहार भी पास नहीं भटक रहा है व्यवहार ने और दूरका और निश्य तो कह नहीं क्या बिना लोक व्यवहार के कार्यसिद नहीं होगा पर लोक व्यवहार उतना ही हो जितना तक लोगों के साथ व्यवहार हो संग का मुख्या है तो उन्हें तो सब कुछ देखना पड़ेगा समाज को भी देखना पड़ेगा आने जाने वालों को भी देखना पड़ेगा सब को देखना पड़ेगा नहीं तो को अरे वह तो महाराज तो सब उनसे कमेटी वालों से बात कर रहे थे मतलब यह साधू नही करेंगे इसकारिक्रिम के पुर्णियार्चक थे उतकर शिसमू एवं सुप्रफ सुवाच परिवार भारत